दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं धानी सर्विसेज लिमिटेड कंपनी के share के बारे में। दोस्तों कुछ सालों पहले जो धानी कंपनी है वो इंडिया बुल्स वेंचर्स लिमिटेड के नाम से मार्केट में थी, लेकिन फिर इसका नाम चेंज कर दिया गया। और दोस्तों कुछ समय से देखा गया है कि इस कंपनी का share लगातार डाउन ट्रेंड में बना हुआ है और निवेशकों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इस कंपनी के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा, इसके जो फंडामेंटल पैरामीटर हैं उनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे और वीडियो के लास्ट में मैं चार्ट एनालिसिस करके बताऊंगा कि आगे इस share में आपको क्या करना है, क्या जिसके पास है वो बने रहे, क्या एवरेजिंग करने का सही समय होगा, सब चीज़ के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है shubhansh chaurasia. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए सबसे पहले कंपनी के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। तो दोस्तों धानी कंपनी जो है तो यहाँ पर बताया गया है, Dhani is an online market place where customer can get their hands on daily needs product, यानी कि ये एक ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट है और डेली नीड, डेली यूज़ की जो चीज़ें होती हैं वो यहाँ पर जाकर आप खरीद सकते हैं। देखिए दोस्तों, कपड़ों के टाइम पे कपड़े और हेडफोन, मोबाइल्स और ये सारी चीज़ें जो डेली यूज़ की चीज़ें हैं वो यहाँ पर इसके ऐप से जाकर आप खरीद सकते हैं। तो ओवरऑल कहा जाए तो कहीं ना कहीं ई कॉमर्स टाइप की ये कंपनी है। अब दोस्तों यहाँ पर आगे उन्होंने बताया है कि Dhani is host of pharmacy that works as an extension to Dhani doctor, मतलब धानी डॉक्टर नाम से भी एक जो है इनका अलग सेक्टर है जो कि यहाँ पर holistic health care platform that provide the patient with twenty four into seven access doctor across the multiple specialities, यानी कि ये ऑनलाइन डॉक्टर प्रोवाइड करने का काम करते हैं। न-, नए तरीके का ये कॉन्सेप्ट है। तो ओवरऑल कहा जाए तो यहाँ पर फार्मास्यूटिकल सेक्टर से यानी ऑनलाइन ये जो प्लेटफॉर्म डॉक्टर वगैरह प्रोवाइड करते हैं अलग अलग स्पेशलाइजेशन के और ये मार्केट प्लेस, तो इस तरीके के जो कंपनी के जो है सर्विसेज कंपनी प्रोवाइड करने का काम करती है। आगे यहाँ पर कंपनी बात करें बेसिक पैरामीटर्स की, तो दोस्तों ये कंपनी बहुत ज़्यादा घाटे में है, जिसके कारण यहाँ पर ईपीएस कुछ भी यहाँ पर दिखा नहीं रहा है। वहीं अगर पी रेशियो की बात करें तो वो भी कुछ नहीं है। प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करें तो 0.36 है, जो कि काफ़ी कम है। वहीं मार्केट कैप की बात करें तो 1909 करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप बचा है। सेक्टर पीई रेशियो की बात करें तो 36.98 के आसपास है। वहीं बुक वैल्यू की बात करें तो 86.43 के आसपास देखने को मिलता है। डिविडेंड यील्ड जीरो है। अगर 20 डेज, अ, एवरेज वॉल्यूम्स की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ये ट्रेड होता है। वहीं अगर बात करें फेस वैल्यू की तो दो रुपये प्रति इक्विटी share है और बीटा 1.10 के आसपास देखने को मिलता है। दोस्तों अगर बात करें फाइनेंशियल रिकॉर्ड की, जिसमें रेवेन्यू सबसे पहले है, तो रेवेन्यू की बात करें तो दोस्तों रेवेन्यू 2020 तक तो काफ़ी ज़्यादा इनका बढ़ा था, लेकिन उसके बाद काफ़ी ज़्यादा गिरावट यहाँ पर देखने को मिली, जो कि आप देख पा रहे हैं 2021 में ये 1311 हो गया और दो, 2022 में हल्का सा उछाल ज़रूर देखने को मिला, लेकिन ओवरऑल कहा जाए ऊपरी स्तरों से काफ़ी ज़्यादा नीचे अभी भी देखने को मिलता है। वहीं अगर बात करें यहाँ पर प्रॉफिट्स की, तो दोस्तों प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा घटिया है और काफ़ी ज़्यादा गिरावट प्रॉफिट में देखने को मिली है। दोस्तों अगर देखा जाए 2019 तक, 2019 तक बढ़े हैं, 2020 में हालांकि सबसे ज़्यादा इनका रेवेन्यू हुआ था, लेकिन प्रॉफिट मात्र 41 करोड़ के आसपास था। और अगर देखा जाए 2021 में तो दो करोड़ के आसपास का कंपनी को लॉस हुआ है। वहीं 2022 में 860 करोड़ का कंपनी को लॉस हुआ है। देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा लॉस कंपनी करती हुई नज़र आ रही है। जितना रेवेन्यू कर रही है उसका आधे से ज़्यादा तो कंपनी लॉस यहाँ पर कर दे रही है। तो दोस्तों लॉस काफ़ी ज़्यादा कंपनी को होते हुए नज़र आ रहे हैं। वहीं अगर बात करें फाइनेंशियल रिकॉर्ड में ईपीएस की बात करें तो देखिए ईपीएस 2020 2019 तक तो बढ़ा था, 2020 में 0.07 के आसपास रहा। ईपीएस का मतलब होता है अर्निंग पर share. अब दो, दोस्तों ओवरऑल लॉस में है कंपनी तो जो ईपीएस है वो भी नेगेटिव में जाएगा। आप देख सकते हैं 4.16 के आसपास नेगेटिव यहाँ पर जो है गया 2021 में, और 2022 में तो 15.30 के आसपास ये नेगेटिव में जाता हुआ नजर आया, यानी कि यहाँ से साफ साफ पता चल रहा है कि कंपनी की हालत ठीक नहीं है। वहीं अगर बात करें आर ओ ई यानी रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी आप देख सकते हैं यहाँ पर 2018 में सबसे ज़्यादा थी 11.03, उसके बाद 2019 में थोड़ा सा गिरी, 2020 में बिल्कुल यहाँ पर गिर गई और उसके बाद 2021 से तो ये निगेटिव में जाना स्टार्ट हो गई दोस्तों। 4.34 के आसपास 2021 नेगेटिव थी, वहीं 2022 में 17.11 के आसपास हो गई, यानी काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव जाता हुआ नजर आया। अब दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न एक अहम रोल प्ले करता है और दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो प्रमोटर की हिस्सेदारी बहुत ही कम यहाँ पर देखने को मिलती है। प्रमोटर से ज़्यादा इनफैक्ट तो पब्लिक की यहाँ पर हिस्सेदारी आप देख सकते हैं 44.96। अब दोस्तों प्रमोटर की जिस कंपनी में हिस्सेदारी ज़्यादा होती है वो निश्चित रूप से उस कंपनी को बढ़ाने के लिए प्रयास करता है, क्योंकि प्रमोटर्स ज़्यादा अर्न करते हैं तो निश्चित रूप से प्रमोटर को ज़्यादा फायदा होता है। लेकिन जब प्रमोटर की हिस्सेदारी कम होने लगती है तो इसका मतलब ये होता है कि प्रमोटर अब ग्रो करने में इंटरेस्टेड नहीं है और धीरे-धीरे कहीं ना कहीं वो निकल रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर भी कुछ ऐसे ही देखने को मिलता है, यहाँ पर प्रमोटर की हिस्सेदारी काफ़ी कम हो गई, जिसका सीधा-सीधा फ़र्क पड़ता है कि अब प्रमोटर मुझे लगता है कि ज़्यादा इंटरेस्टेड इस कंपनी में नहीं है, क्योंकि प्रमोटर यहाँ पर, और देखिए इसका अपोजिट भी हो सकता है, कभी-कभी प्रमोटर की हिस्सेदारी कम हो जाती है और प्रमोटर फिर इस कंपनी को बढ़ाकर बाईबैक कर लेते हैं, तो यहाँ से जो हिस्सा है वो डायरेक्ट इनके पास चला जाता है, तो ऐसा भी होता है। लेकिन जब प्रमोटर की हिस्सेदारी ज़्यादा होती है तो कंपनी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है, लेकिन यहाँ पर कम है तो थोड़ा सा वीकनेस यहाँ पर भी देखने को मिल रही है। हालांकि एफ I eyes भी काफ़ी ज़्यादा होल्ड कर रहे हैं और देखिए काफ़ी ऊंचे स्तरों से इन्होंने ज़रूर करा होगा तो उनको भी काफ़ी लॉस हो रहा होगा। दोस्तों रिटर्न की बात करें तो नेगेटिव रिटर्न यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर आप मंथली देखें तो भी 7-8% का नेगेटिव रिटर्न है। अगर आप देखें सिक्स मंथ का देखें तो यहाँ पर भी 50% का नेगेटिव रिटर्न है। अगर बात करें एक साल की तो पचपन साढ़े पचपन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है और पाँच साल की बात करें तो दोस्तों चौरासी परसेंट से ज़्यादा का नेगेटिव रिटर्न देखने को मिल रहा है। दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें चार्ट की तो दोस्तों ये वीकली चार्ट है और वीकली चार्ट हम लॉन्ग टर्म की अवधि के लिए एनालिसिस करते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। दोस्तों यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक समय पे ये share नौ सौ रुपये के आसपास ट्रेड करता था और ये समय था 2018 से 19 के बीच में। उसके बाद दोस्तों जब इस कंपनी की हालत ख़राब होना स्टार्ट हुई तो दोस्तों ये share आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा नीचे आया और इसने सत्तर बहत्तर रुपये के आसपास का लो यहाँ पर बनाया। उसके बाद तेज़ी इसमें आई, ठीक है। उसके बाद लॉकडाउन में जो गिरावट हुई थी उसमें भी ये गिरा और लगभग सत्तर बहत्तर रुपये के आसपास से फिर से सपोर्ट लेकर ये ऊपर गया। और दोस्तों लॉकडाउन के बाद ये काफ़ी ऊपर तक गया, आप देख सकते हैं करीब करीब साढ़े चार सौ रुपये के आसपास ये गया था, लेकिन उसके बाद ऊपरी स्तरों से यहाँ पर गिरावट देखने को मिली। आप देख सकते हैं लगातार ये share नीचे जाता हुआ नजर आ रहा है। और दोस्तों यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश भी इसने की थी, जो सपोर्ट प्राइस करीब तीस रुपये के आसपास था और तीस रुपये से सपोर्ट लेकर ये वापस से इकहत्तर रुपये के आसपास गया, लेकिन चूंकि यहाँ पर इकहत्तर रुपये पर सपोर्ट जोन सपोर्ट जोन था तो अब ये सपोर्ट जोन रेजिस्टेंस जोन की तरह काम करने लगा, यानी इकहत्तर रुपये का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन अब इस share में देखने को मिल रहा है। और दोस्तों अभी share का प्राइस करंटली thirty one point two zero के आसपास चल रहा है, यानी सपोर्ट जोन के आसपास चल तो रहा है, लेकिन मार्केट में जिस तरीके से गिरावट हो रही है और जिस तरीके से इस share का चार्ट वीक लग रहा है, उस, उस तरीके से देखने को लग रहा है कि ये share मुझे लगता है कि इस लेवल को भी ब्रेक कर दिए देगा। दोस्तों नए खरीदने के लेवल अगर मैं बताऊं तो दोस्तों जब तीस रुपये का जो लेवल है, तीस रुपये के सपोर्ट से अगर ये ऊपर जाने की कोशिश करता है तो वहाँ खरीदने का मौका बन सकता है। और लॉन्ग टर्म की अवधि के लिए अगर ये इकहत्तर रुपये के प्राइस को ब्रेक करता है, इकहत्तर बहत्तर रुपये के और सस्टेन करता है, तो दोस्तों लॉन्ग टर्म की अवधि के लिए यहाँ पर खरीदारी के मौके हो सकते हैं। लेकिन जिस किसी व्यक्ति के पास ये share ऊपरी प्राइस पर है तो दोस्तों यहाँ पर खोने के लिए कुछ है नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने साढ़े चार सौ, ढाई सौ, तीन सौ रुपये में ये share खरीदा होगा तो अब तीस रुपये का share बचा है, कुछ खोने को है नहीं, तो होल्ड करके चल सकते हैं। लेकिन एवरेजिंग अभी भूल कर भी मत करें। एवरेजिंग या नई खरीदारी आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि चार्ट का स्ट्रक्चर बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है और share लगातार दिन प्रतिदिन लोअर लो पे लो बनाता हुआ नजर आ रहा है। तो दोस्तों तीस रुपये का सपोर्ट अगर तोड़ा तो share में और ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है। तो मेरा पर्सनल व्यू यही है कि इस share में ना तो एवरेजिंग करें और ना ही इसमें नई खरीदारी के बारे में सोचें। अगर किसी के पास है तो होल्ड करके चल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अब खोने के लिए मुझे लगता है जिसने ऊपरी स्तर से खरीदा होगा तो खोने के लिए कुछ नहीं है, तो होल्ड कर सकते हैं, लेकिन इसमें नई खरीदारी या एवरेजिंग की बिल्कुल भी सलाह मेरी तरफ से नहीं है। दोस्तों यहाँ पर जो भी मैंने आपको चीज़ें बताई, अगर आप कुछ भी करते हैं प्रॉफिट लॉस होता है तो उसके जिम्मेवार आप खुद होंगे। कुछ भी करने से पहले अपने फाइनेंशियल एक्सपर्ट से आपको ज़रूर बात करनी चाहिए। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।